एक बार फिर से आप सबका स्वागत है singh auto zone के नए एपिसोड में। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि भारत में टाटा मोटर्स या जो टाटा ग्रुप्स की बात करें, चाहे टाटा पावर, टाटा केमिकल, ये सब electric व्हीकल्स सेगमेंट में सबसे आगे हैं। ना सिर्फ electric vehicle charging station या उससे जुड़ा जो भी पार्ट है, उसके अलावा जो एक मेन पॉइंट रहता है ईवी अडॉप्शन में, वो है electric vehicle इंफ्रा, या हम कह सकते हैं electric vehicle charging station. बिल्कुल उसको भी डेवलप करने के लिए टाटा ने दिन रात एक किया हुआ है। तो आज इसी चार्जिंग इंफ्रा से जुड़े दो बड़े अपडेट निकल कर आए हैं। एक तो है बिल्कुल टाटा पावर से, दूसरा है टीवीएस मोटर से। दोस्तों, टीवीएस भी काफ़ी कुछ बड़ा करने जा रही है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ओवरऑल अपडेट होने वाला है। पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा और आपको लगे बिल्कुल आपके मतलब की वीडियो थी, कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर एंड लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, आगे आगे बढ़ने से पहले एक बात आपसे शेयर करना चाहता हूं कि बिल्कुल electric vehicle, battery technology, fuel cell, इन सब से जुड़े अपडेट आपको मिलते रहेंगे। लेकिन अगर आपका इंटरेस्ट है electric vehicle सेगमेंट में किस तरह का बिजनेस ऑप्शंस हैं, या जो मैं already electric auto rental business कर रहा हूं उससे जुड़ा कोई भी डिटेल आपको चाहिए, बिजनेस ऑप्शंस आप ढूंढ रहे हैं, चाहे वो डीलर नेटवर्क हो, डीलरशिप्स, सब डीलर कैसे है, क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स रहती है, ये सब आपको क्लियर होगा। लेकिन उसके लिए बिल्कुल अलग से सेपरेट वीडियोस मैं बना रहा हूं और उसके लिए आपको ज्वाइन करना होगा मेंबरशिप। अगर आप भी electric vehicle सेगमेंट में कोई बिजनेस ऑप्शन चाहते हैं तो बिल्कुल जल्दी से ज्वाइन कीजिए मेंबरशिप को, और वहां पर आपको इससे जुड़े जो अपडेट है वो मिलेंगे। अब वो बिजनेस जो ऑप्शंस है वो अपडेट मैं अलग से वीडियोस डाल रहा हूं, वो आपको इस तरफ नहीं मिलेंगे। ईवी बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ के लिए आपको ज्वाइन करना होगा membership. Electric two wheeler and three wheeler से जुड़े जो भी बिजनेस ऑप्शन है सभी के सभी आपके साथ आइडियाज़ शेयर किए जाएंगे। ना सिर्फ शेयर किए जाएंगे, उससे जुड़ा जो भी सेटअप है, एक बिजनेस को सेटअप करने में क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, एक पूरा प्रपोजल, पूरा चार्ट आपके साथ शेयर किया जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। दोस्तों, अभी तक टिल डेट टाटा पावर ने भारत में नाइन सिक्सटी, नौ सौ साठ charging station सेटअप किए, जिसमें से 250 स्लो एसी चार्जिंग पॉइंट है, 7 से लेकर 11 किलोवाट कैपेसिटी तक था। वहीं 523, 523 डीसी फास्ट चार्जर्स है, 15 से लेकर 30 किलोवाट कैपेसिटी, और 188 हाई कैपेसिटी 50 किलोवाट और उससे ज़्यादा कैपेसिटी वाले। टाटा पावर के सीईओ मिस्टर प्रवीर सिन्हा उन्होंने कंफर्म किया है कि इस साल के जो ये फाइनेंशियल ईयर है, यानी कि अगले साल का मार्च, मार्च एंड तक तकरीबन 2000 electric vehicle charging station setup कर दिए जाएंगे और आने वाले अगले 5 साल तक ये टोटल 10,000 तक electric vehicle charging station setup किए जाएंगे। बिल्कुल दोस्तों, आपने सही सुना, 10,000 charging station all India Tata power अगले 5 साल में सेटअप करेगा। ऑलरेडी तकरीबन 960 charging station सेटअप कर चुका है। न सिर्फ charging station बल्कि टाटा पावर चेतन मैनी जी की जो सन मोबिलिटी है, जो कि ऑलरेडी स्वैप स्टेशन के लिए बहुत अच्छा कई शहरों में बड़े लेवल पर उन्होंने काम सेटअप कर दिया, उनके साथ मिलकर ऑलरेडी जो दिल्ली का आज़ादपुर एरिया वहाँ पर चार्जिंग स्वैपिंग स्टेशन सेटअप किया है और तकरीबन जहाँ पर एक दिन में 300 से ज़्यादा स्वैप हो जाते हैं और ये specially two wheelers and three wheeler के लिए डेवलप किया गया है। अगर पूरी दिल्ली की बात करूँ, ऑलरेडी सन मोबिलिटी के 40 से ज़्यादा स्वैप स्टेशन लग चुके हैं। अगर मैं अपने चंडीगढ़ की बात करूँ, यहाँ भी तकरीबन आठ स्टेशन लग चुके हैं, दो बिल्कुल दो पर काम शुरू हो चुके हैं, तो कह सकता हूँ नेक्स्ट मंथ तक दस स्वैप स्टेशन चंडीगढ़ में, जो कि छोटा सा शहर है लेकिन फिर भी दस स्वैप स्टेशन यहाँ लगेंगे। अब बढ़ते हैं सेकंड अपडेट की तरफ, जो है टीवीएस मोटर से जुड़ा। हम जानते हैं कि बिल्कुल थोड़ा लेट है, टीवीएस मोटर्स ऑलरेडी एक इलेक्ट्रिक स्कूटर आई क्यूब को लॉन्च कर चुका है, लेकिन अब एक बड़ी कंफर्मेशन उनसे निकल कर आई है। ऑलरेडी कंफर्म कर चुका टीवीएस मोटर्स के 2022 के अंत तक electric two wheeler, electric three wheeler की कंप्लीट रेंज को लॉन्च किया जाएगा, ऑन रोड उतारेंगे। और साथ में ही टीवीएस मोटर्स ने टाटा पावर के साथ एक पार्टनरशिप की है, जिसके अनुसार तकरीबन पूरे भारतवर्ष में electric टू व्हीलर्स के लिए जो AC and DC fast chargers है वो टाटा पावर के साथ मिलकर टीवीएस मोटर सेटअप करेगा। ना सिर्फ इतना बल्कि जो टीवीएस के जितने भी प्लांट है वहाँ पर टाटा पावर उसको पूरा solar plant, solar energy plant setup करके देगा। और आप दोस्तों आप हैरान हो गए, सिर्फ इस ज्वाइंट वेंचर की अनाउंसमेंट के बाद ही टाटा पावर का शेयर साढ़े छः परसेंट एक सिंगल डे में राइज हुआ है। इतना पॉजिटिव इंपैक्ट जाता है मार्केट पर जब इस तरह के अपडेट निकल कर सामने आते हैं। दोस्तों कमेंट में अक्सर पूछा जाता है कि सर चार्जिंग इंफ्रा नहीं दिखाई दे रहा है। दोस्तों भारत बहुत बड़ा देश है, ऐसी बात नहीं है, इस पर काम हो रहा है। मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ टाटा पावर नौ सौ साठ तकरीबन कह सकते हैं कि हज़ार के आसपास charging station सेटअप कर चुका है, सिर्फ एक कंपनी, बाकी बहुत कंपनीज है जो इस पर काम कर रही हैं, ऑलरेडी स्टेशन डेवलप हो चुके हैं और नए स्टेशन पर काम हो रहा है। अगर आप मुझसे पूछते हो कमेंट में जैसा पूछा जाता है कि सर, मैं कहता हूं कि 2022 के लास्ट तक आपको अपने आसपास चार्जिंग इंफ्रा दिखाई देंगे। छोटा सा एग्जांपल देता हूं, चंडीगढ़ टू दिल्ली, चंडीगढ़ टू दिल्ली के पूरे डिस्टेंस में तकरीबन 10 डीसी फास्ट चार्जर्स लग चुके हैं, जिसमें से 6 टाटा पावर और बाकी चार जो अदर कंपनीज हैं उन्होंने सेटअप किया है। ऐसे ही जो डिफरेंट डिफरेंट नेशनल हाईवेज है वहाँ पर भी चार्जिंग इंफ्रा डेवलप हो रहा है। हाँ, ये बात लगे कुछ एरियाज में इसको ज़्यादा, क्योंकि गवर्नमेंट गवर्नमेंट जो पॉलिसीज़ का भी फ़र्क है, कुछ स्टेट्स में ज़्यादा डेवलपमेंट है, कहीं पर थोड़ा स्लो है, लेकिन सब जगह इस पर काम हो रहा है। तो आप इस बात की चिंता छोड़ दीजिए, बस मूड बनाइए कौन सी गाड़ी आपके मतलब की है, two wheeler, three wheeler, four wheeler, उसको बाई कीजिए और अपना जो योगदान है वो दीजिए, ताकि एक इन्वायरमेंट को साफ रख सके और आने वाली जनरेशन को हम एक साफ़ हवा, जो उनका हक है, वो उन्हें साफ़ हवा मिले, नहीं तो वो हमें कभी भी माफ़ नहीं करेंगे। मैंने अपनी तरफ से जो कर सकता था किया, electric vehicle यूज़ कर रहा हूँ, घर पर सोलर प्लांट की प्लानिंग कर रहा हूँ। आप क्या कर रहे हो या क्या करना चाहते हो उस पर कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर दीजिएगा, मुझे आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को तक देखने के लिए। जय हिंद।